पढ़ेंगे क्या? यूज़फुल प्लांट्स ठीक है? तो हमारे आसपास क्या है? कई ऐसे तरीके के प्लांट्स हैं जो हमारे लिए क्या होते हैं? यूज़फुल होते हैं। जैसे हमको अगर फ्रूट्स चाहिए तो हमारे लिए प्लांट्स की ज़रूरत रहती तो प्लांट्स जैसे हमारे आसपास रहते हैं, हमको जो भी चीज़ें चाहे वो फ़ूड हो, हमारे क्लोथ्स हो, जिस पेपर पर आप लिखते हैं वो पेपर्स हो, ठीक है, ये सारी चीज़ें क्या हैं हमको मोस्टली प्लांट से मिलती हैं। इवन हमको ऑक्सीजन भी हमारे प्लांट से मिलता है। तो स्टार्ट करते हैं chapter. Plants are called our green friends because they are very useful to us. तो प्लांट्स को हम और क्या बोल सकते हैं? हमारे ग्रीन फ्रेंड्स किस लिए? क्योंकि ये हमारे लिए क्या है? बहुत ही यूज़फुल होते हैं। ठीक है? We use we see different type of plants in a garden और अ पार्क तो हम क्या है? बहुत सारे, अगर आप जैसे पार्क में जाते हैं, ठीक है, या फिर कहीं गार्डन जाते हैं तो आपको वहाँ पे बहुत से अलग अलग प्रकार के पौधे देखते हैं। जैसे कहीं मैंगो ट्री हो गई, गुआवा ट्री हो गई, ठीक है, उस तरीके से अलग कई तरीके के सोपीसेस के ट्री होते हैं, रोज़ की ट्री होती है। जैसे आप गार्डन जाते हो, हमारे यहाँ क्या है, मैत्री गार्डन, ठीक है, तो मैत्री गार्डन वगैरह आप जैसे जाते हो तो आपको क्या है, वहाँ पे बहुत सारे सो प्लांट्स मिलते हैं, प्लांट्स मिलते हैं, और उसके बाद क्या है, छोटी छोटी शॉप्स और हब्स भी मिलती हैं वहाँ, ठीक है, जैसे रोजेस हो गई, ये सारे प्लांट्स वहाँ क्या है, लगे रहते हैं, ठीक। Some plant are small and some are big and strong. तो कुछ जो प्लांट्स होते हैं वो क्या होते हैं, स्मॉल होते हैं, और कुछ जो होते हैं वो क्या रहते हैं, बड़े और स्ट्रॉन्ग होते हैं, ठीक है। तो जो बड़े और स्ट्रॉन्ग प्लांट्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, ट्रीज, ठीक है। तो देखो trees, the big and strong plants are called trees, ठीक है। तो मैंने अभी जस्ट जो बताया कि जो बड़े और स्ट्रॉन्ग प्लांट्स होते हैं, जो बड़े बड़े प्लांट्स होते हैं वो क्या कहलाते हैं, trees. Mango, neem, banyan and coconut are example of trees. तो क्या है, जैसे हमारे पास क्या है, मैंगो की ट्री, नीम की tree, banyan tree and coconut tree, तो ये सारे क्या है, एग्जाम्पल ऑफ ट्रीज हैं, ठीक है। फिर क्या है, shrubs. Plants smaller than trees are called shrubs. तो श्रब्स मतलब क्या होते हैं, देन क्या है, श्रब्स मतलब झाड़ियाँ, ठीक है। They are bushy and have many hard branches. Most shrubs live for many years, ठीक है। तो क्या है, ये क्या होते हैं, थोड़े से घने होते हैं, बशी होते हैं और उसमें क्या है, बहुत सारे हार्ड इनके ब्रांचेस होते हैं, ठीक। तो मोस्टली जो श्रब होते हैं, श्रब्स होते हैं, वो क्या है, काफ़ी समय तक जीवित रहते हैं, काफ़ी समय या काफ़ी साल तक जीवित रहते हैं। जैसे आप रोज़ का अगर प्लांट देखोगे तो रोज़ का प्लांट क्या है, आराम से पाँच से दस साल तक वो चलता है, ठीक है। जैसे कि रोज़ प्लांट, कॉटन प्लांट, हिना, ठीक है, जो मेहंदी के प्लांट होती है हमारी वो, तो ये सारे क्या है, एग्जाम्पल ऑफ श्रब्स। देन क्या है, नेक्स्ट हमारा क्या है, हर्ब्स, ठीक है। तो हर्ब्स मतलब क्या हुए, वेरी स्मॉल प्लांट, ये बहुत ही छोटे प्लांट होते हैं, they are called herbs. Herbs are very weak, जैसे कि क्या है, rice, grass, spinach and wheat are example of herbs, ठीक है। तो ये सारे क्या है, इसके एग्जाम्पल है, किसके, हर्ब्स के, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, क्लिम्बर्स, ठीक है। क्लिम्बर्स, तो क्लिम्बर्स ऐसे प्लांट्स हैं, ठीक है। तो plant that can not stand called climbers. तो ऐसे प्लांट जो क्या है स्टैंड खुद से नहीं कर पाते, जैसे उनको क्या है स्टैंड होने के लिए किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, जैसे मनी प्लांट हो गया, ग्रेप वेन हो गया, तो इनको से क्या ज़रूरत पड़ती है, सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है। आपके यहाँ अगर आप, अ, अ, पंपकिन देखोगे तो पंपकिन को भी क्या है आप अगर सपोर्ट करके ऊपर चढ़ा दो तो ये क्या है ऊपर की ओर होते हैं, ठीक है। बट पंपकिन क्या है, पंपकिन में अगर फ्रूट हो जाए तो वो क्या हो जाएगा, नीचे गिर जाएगा। तो इसमें जैसे ग्रेप वेन हो गए, पीज हो गए, मनी प्लांट्स हो गए, तो ये they need support to grow up. Grape vine, peas and money plants are example of climbers. तो ऐसे जो है ये क्या है, इनके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। फिर क्या है, creepers. Some plant grow along the ground, this plants are called creepers. तो कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो ज़मीन के साथ क्या करते हैं, ग्रो होते हैं, ठीक है। ज़मीन के साथ साथ ही, मतलब ज़मीन की सतह से लगते हुए ही ये क्या करते हैं, ग्रो होते हैं, ठीक है। जैसे कि क्या है, cucumber, watermelon, pumpkin are example of creepers. तो क्रीपर्स मतलब क्या हो गया, जैसे हमारी लताओं वाले जो, उम, पौधे हो गए, ठीक है, जिनकी खूब सारी लताएँ निकलती हैं, जिनके खूब सारे पार्ट्स निकलते हैं वैसे, ठीक है। अब क्या है, यूजेस ऑफ प्लांट्स। तो यूजेस ऑफ प्लांट्स देखो, plants are useful to us in many ways, they give us many things such as wood, ठीक है, food, wood, fibre, medicines and perfumes. They give us paper, gum and rubber, they give us oxygen to breathe. तो देखो प्लांट्स क्या है हमारे लिए बहुत सारे तरीक़ों से बच्चों यूज़फुल होता है, ठीक है। यह हमको कई तरीके की चीज़ें देता है, such many things like food, हमको खाना जैसे हमारा वीट, राइस, मेज, पल्सेस, ठीक है, कैरेट, रेडिश, फ्रूट्स, ठीक है, जितने भी है वो, वुड, लकड़ियाँ, ठीक है, फाइबर्स, ठीक, ये सारी चीज़ें, मेडिसिन्स, परफ्यूम्स, तो ये सारी चीज़ें हमको क्या है इससे मिलती है। फाइबर जैसे कॉटन का प्लांट हो गया, ठीक है, इन सारी चीज़ों से क्या है हमको बहुत सारी चीज़ें जो है हमको प्लांट से मिलती है। और हमको क्या मिलता है, they give us most importantly oxygen to breathe. तो ऑक्सीजन हमारे किस काम आता है, हमारे सांस लेने के। Let us learn about the thing plant given us. तो चलिए उस बारे में पढ़ते हैं जो जो चीज़ें हमको प्लांट्स जो है देती है। फूड, देखो most of our food come from plant. तो कई सारे जो हमारे फूड्स हैं वो क्या है, प्लांट से मिलते हैं। They give us food grains like wheat, rice and maize. तो क्या है, ये हमको कई तरीके के फूड ग्रेन्स मतलब खाने वाली अन्न प्रदान करने वाली चीज़ें जैसे कि वीट, राइस, मेज़, ठीक है, इस तरीके की क्या है प्लांट्स देते हैं हमको, ठीक है, फूड देते हैं। दे गिव अस पल्सेस जैसे कि दलहन, दलहन फसल फसलें जो होती हैं, ठीक है, लाइक ग्राम, अरहर एंड उड़द, तो ऐसी कई सारी क्या है वो पल्सेस या दालें देती हैं, ठीक है। प्लांट गिव अस वेजिटेबल, तो प्लांट क्या है हमको वेजिटेबल्स भी देती हैं। अब देखो हम प्लांट्स के हर एक प्लांट का अलग-अलग पार्ट खाने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो देखो रेडिश और कैरेट, तो रेडिश और कैरेट का क्या है, देखो प्लांट का भाग ऊपर है और का पार्ट क्या है नीचे है। तो दिस वेजिटेबल आर रूट्स, तो इनके रूट्स को हम क्या करते हैं, खाते हैं, ठीक। दिस वेजिटेबल्स आर स्टीम्स, तो पोटैटो क्या है एक स्टीम है, जिंजर भी क्या है स्टीम है। स्टीम मतलब क्या होता है, टहनिया, ठीक है, या तना, ओके। तो कैबेज और स्पिनच क्या है, ये हमारे लीव्स हैं, तो this vegetable are leaves. This vegetable are fruits, तो फ्रूट्स के रूप में क्या है, टमाटो एंड लेडी फिंगर, ठीक है। देन क्या है, plant give us fruit, some fruit are juicy and some are dry. तो देखो जूसी फ्रूट्स क्या हो गए, मैंगो, एप्पल, ग्रेप्स, ऑरेंज। और ड्राई फ्रूट्स क्या हो गए हमारे, वॉलनट, पीनट, ठीक है, उसके बाद फिर काजू, ठीक, काजू, और उसके अलावा क्या बादाम, आमंड्स। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं हमारे लिए ड्राई फ्रूट्स हो गई। और जूसी फ्रूट्स में क्या आएंगे, मैंगो, एप्पल, ग्रेप्स, पोमग्रेनेट, ठीक है, तो पपाया, ये सारे फ्रूट्स क्या होंगे, जूसी फ्रूट्स होंगे। Plant give us spices and beverages. Spices make our food tasty and beverages like coffee, tea keep us fresh and active. तो देखो प्लांट्स जो है वो क्या है, हमको उससे क्या मिलता है, स्पाइसेस और बेवरेजेस। जैसे स्पाइसेस में क्या है, हमारे मसाले हो गए, ठीक है, तेज पत्ता, मसाला पत्ता जिसको हम बोलते हैं वो, ठीक है, और दालचीनी, इलायची, ठीक, तो ये सारी चीज़ें हमको किससे मिलती है, प्लांट से, ठीक है, क्लोव्स, तो ये सारी चीज़ें क्या है हमको प्लांट से मिलती है। तो ये सारी किसके अंदर आती है, स्पाइसेस के अंदर। और स्पाइसेस का काम क्या होता है, हमारे फूड को टेस्टी बनाना, ठीक है। एंड बेवरेजेस जैसे चाय की पत्ती हो गई, कॉफ़ी हो गई, शुगर हो गए, तो ये सारी चीज़ें क्या है, पेय पदार्थ जो है वो हमको किससे मिलती है, प्लांट से। Beverages like coffee and tea keep us fresh and active. तो बेवरेजेस जो होते हैं वो क्या है, कॉफ़ी और टी हमको क्या करते हैं, फ्रेश और एक्टिव फील कराते हैं। Plant give us oil. Seed of oil plant like groundnut, mustard, sunflower and coconut are crushed to obtain oil. We use oil for cooking and making soaps. देखो तो ऐसे कुछ प्लांट्स होते हैं जो क्या है, जिनकी सीड्स जो है वो क्या करती है, प्लांट्स ऑयल रिलीज़ करती है, जैसे कि groundnut, mustard, sunflower and coconut. इनको अगर आप पकड़ कर लेकर अगर किसी वाइट पेपर में रखकर अगर क्रश करते हो तो आप बहुत ईजिली देख पाओगे ये चीज़ कि आपके पेपर पर क्या है, क्रश करने के बाद ऑयल रहती है। We use oil for cooking and making soap. तो हम क्या है, ऑयल का यूज़ किस लिए करते हैं, खाना बनाने और सोप बनाने के लिए। तो आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। नेक्स्ट क्लास हम कल स्टार्ट करेंगे।